बहुत सारे बच्चों के मन में ये डाउट आ रहा है कि हम लोग एग्जैक्टली में NDA का पेपर कैसे करके जो अटेम्प्ट करें, कैसे करके जो बेस्ट वे में हम लोग अटेम्प्ट कर सकते हैं जिससे हमारे मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है मार्क्स आने की, मैक्सिमम मार्क्स हम लोग अचीव कर पाए अपने NDA के एग्जाम में। तो क्या जो एकदम एग्जैक्ट तरीका है, तो देखो बेसिकली आपके दो पेपर होता है, हमको पता है। एक पेपर वन जो होता है Maths का होता है, पेपर टू जो होता है वो होता है GAT का। अब GAT में तो कोई प्रॉब्लम आती नहीं है, उसमें कोई टाइम मैनेजमेंट की दिक्कत नहीं आती है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा सही मिल जाता है, ढाई घंटे का टाइम मिल जाता है, तो आप लोगों को उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। तो पहले चाहे आपको GS का सेक्शन करना है या फिर पहले आपको इंग्लिश का सेक्शन करना है, कोई भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ, क्या चीज़ उसमें ध्यान रखनी है, पेपर टू में आप लोगों के गलती होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि आप लोग ढंग से नहीं पढ़ते हो। कोई भी क्वेश्चन है उसे कम से कम दो बार पढ़ो, चाहे Maths में चाहे GS में। क्यों पढ़ना है? क्योंकि देखो क्या होता है, हम लोग कई बार गलत पढ़ लेते हैं थोड़ा सा क्वेश्चन, कहीं पे नॉट लिखा हुआ होता है, हम लोग वो नॉट नहीं पढ़ते हैं और क्वेश्चन को गलत परसीव कर लेते हैं, जिसकी वजह से अल्टीमेटली हमारा आंसर भी गलत हो ही जाता है। तो आपको बिल्कुल क्वेश्चन को गलत परसीव नहीं करना है। पहली चीज, जैसे सबसे ज्यादा गलती होती है जब आप नॉट देखते हो, नॉट आप क्या करते हो, which of the following is not correct लिखा होता है, आप लोग पहला ऑप्शन देखते हो, पहला ऑप्शन में सही होता है बिल्कुल स्टेटमेंट, उसे टिक कर देते हो, आगे बढ़ जाते हो। बट आपने क्या किया, नॉट छोड़ दिया। तो जहां पर भी आपको नॉट दिखे, एक सर्कल अलग से बना दो, एक सर्कल अलग से बना दो, चाहे आपको थोड़ा सा बोल्ट में भी दिख रहा है फिर भी एक सर्कल बना दो, ताकि आप लोगों को एकदम श्योरिटी रहे वो वाला क्वेश्चन आपका गलत होने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। इवन एक बच्चे ने बहुत अच्छा कमेंट भी किया था कि भैया जब मैंने मॉक दिया ना तो बेसिकली दो मिस्टेक्स हो रही है मेरी, दो बिल्कुल इतनी सिली मिस्टेक्स हो रही है जिसकी वजह से मेरा स्कोर कम हो जा रहा है, कम से कम चार से पांच क्वेश्चन की गलतियां हो रही है। क्या कर रहा था वो, वो पहली बात तो क्वेश्चन को हम लोग ढंग से पढ़ते नहीं है, क्वेश्चन को रीड ढंग से नहीं करते। दूसरा है हम लोग ऑप्शंस को भी कभी-कभी ढंग से रीड नहीं करते हैं। हम लोग देखते हैं पहला ऑप्शन सही है, सेकंड ऑप्शन सही है, या फिर पहला ऑप्शन गलत है, सेकंड ऑप्शन गलत है, थर्ड ऑप्शन सही है, हम लोग उसी को टिक कर देते हैं। हम लोग फोर्थ ऑप्शन को भी पढ़ना है हमने, चाहे आपके सही लग रहा है आपको, लेकिन आपको फिर भी फोर्थ ऑप्शन में भी पढ़ना है। क्यों पढ़ना है? क्योंकि आप लोगों के जो Maths में होती है, देखो Maths में मैंने वैल्यू पुटिंग सिखा रखी है तुमको, कैसे करके आपको वैल्यू पुटिंग करना है, स्पेशली ट्रिग्नोमेट्री में, कैसे करके सिर्फ थीटा की वैल्यू रखो, सीधा आंसर आ जाएगा। उसमें देखो दिक्कत क्या होती है, कभी-कभी उसमें क्या होता है, एक वैल्यू जैसे आपने सपोज करो थीटा की वैल्यू 90 रख दी, 90 पे क्या हो जाता है, दो ऑप्शन एकदम सही आ जाते हैं। आपने क्या किया, फर्स्ट ऑप्शन चेक किया, नहीं आ रहा, सेकंड किया, नहीं आ रहा, थर्ड किया, आ गया, टिक कर दिया। बट कभी-कभी क्या होता है 90 पे शायद फोर्थ वाला भी सही होता, 90 पे शायद फोर्थ वाला भी सही होता और फिर आपको क्या करना पड़ता, आपको थीटा की कोई और वैल्यू लेनी पड़ती। जैसे 45 ले लिया, अब 45 में आप देखोगे फर्स्ट ऑप्शन गलत, सेकंड गलत, थर्ड गलत, फोर्थ आ रहा सही, तो आपका आंसर फोर्थ होगा, थर्ड नहीं होगा। भले 90 पे थर्ड वाला भी सही आ रहा है, बट आपको दो वैल्यू फिर पुटिंग करके देखनी है। क्यों? क्योंकि आपके दो ऑप्शन सही हो रहे हैं किसी एक वैल्यू पे, इसीलिए आपको क्या करना है, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपको वाला ऑप्शन भी देखना है कि कैसे करके आप लोगों का चारों ऑप्शन चेक करो, उसके बाद ही आप क्या करो, अपना आंसर डिसाइड करो। तो ये बेसिक गलती होती है जो एक बच्चे ने भी देखा था, यहाँ पर उसको कमेंट दिख रहा होगा। तो ये एक बेसिक गलती है जो जिन्होंने मॉक दिया होगा ना, उनके साथ भी ये हुआ होगा। अब देखो GAT का पेपर हमको पता लग गया क्या जो बेसिक मिस्टेक्स होती है। इसके अलावा आपका जो, अब एक और चीज GAT के लिए अगर तुमने अभी तक रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंसेस नहीं किया प्रैक्टिस, थोड़ा सा उसकी प्रैक्टिस कर लेना, कम से कम उसके कम से कम 25-30 क्वेश्चन कर लेना, वो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, क्योंकि 40 मार्क्स तो ऑलमोस्ट श्योर मार्क्स होते हैं, उसको बिल्कुल गलत मत करके आना, क्योंकि अगर उसको गलत कर दिया तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है आपके कट ऑफ क्लियर करने में। सेकेंड है आपका Maths का पेपर कैसे करके अप्रोच करें। देखो Maths का पेपर मैंने पहले ही बताया था तुमको, पहले तुम लोगों को ये एनालाइज करना है, क्वेश्चन दो कैटेगरी में बांटना है, short question long question. Short question और लॉन्ग क्वेश्चन को कैसे बांटोगे, पहले 10 से 15 सेकंड या 20 सेकंड तक देख लो ये क्वेश्चन क्या मुझे आता है। जैसे सपोज करो तुमने अगर ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी है, तुमने कैलकुलस नहीं पढ़ी है, तुमने कैलकुलस के पहले तो सारे क्वेश्चन छोड़ देना है, जितने भी कैलकुलस के झूठ दिख रहे हैं उनको छोड़ते जाओ, पढ़ो भी मत उनको। क्यों नहीं पढ़ना? क्योंकि देखो अगर 10 क्वेश्चन आए हैं, तुम्हें शायद एक आ जाए, शायद दो आ जाए, उसके चक्कर में तुमने क्या कर दिया, 10 को पढ़ने के चक्कर में आपने वो टाइम वेस्ट कर दिया। तो पहले मत पढ़ो उसको। इसकी बजाय तुम लोग जैसे तुमने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी है, ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन देखो, तुमने क्या और कुछ पढ़ा है, जैसे मैट्रिसेस पढ़ा है, मैट्रिसेस के देखो, स्टैट्स के देख लो, अगर तुमने जो जो चीज़ पढ़ा है उसके देखो। अब उसके देखने से क्या होगा, तुम लोग सारा टाइम ज्यादातर उस पर फोकस करोगे जो तुमने पढ़ा है, और उसके ज्यादा पॉसिबिलिटी होती है तुम्हारे होने के। अब एक बार तुमने देखा, ये सपोज करो प्रोबेबिलिटी क्या, 15 से 20 सेकंड में पता लग जाएगा क्या मुझसे हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। अगर हो पाएगा, क्या मुझसे 2 या तीन ढाई मिनट के अंदर हो पाएगा? अगर हो जाता है तो उसको करो, अगर नहीं होता है, सपोज करो तुमको 2 मिनट बाद पता चला कि इसमें और ज्यादा टाइम लगेगा, इसमें 5 मिनट और लग जाएंगे, वहीं पे छोड़ दो उस क्वेश्चन को फॉर द टाइम बीइंग। एक अलग से सिंबल बना दो, जैसे सर्कल बना दिया तो वो ज्यादा सही है, क्योंकि वहां पर तुमने 5 मिनट जहां पर तुम अपने वेस्ट करोगे, इससे अच्छा शायद तुम आगे के 2 क्वेश्चन कर लो। हर एक क्वेश्चन करने पे तुमको 2.5 मार्क्स ही मिलेंगे, चाहे इजी करो चाहे टफ करो। इससे अच्छा तो सारे इजी कर लो ना, सारे अगर तुमने इजी क्वेश्चंस कर भी लिए तुमको फिर भी तो 2.5 मिलेंगे ना हर एक क्वेश्चन के। अब टू, अब अगर तुमने हार्ड वाला कर लिया तो ऐसे तो नहीं यूपीएससी का चेयरमैन तो नहीं आके बोलेगा ना शाबाश बेटा बहुत बढ़िया तुमने ये वाला बहुत टफ वाला कर दिया, ऐसा तो नहीं बोलेगा ना। या तो कट ऑफ क्लियर होगी या नहीं होगी।
इससे अच्छा है ईजी वाला करो ईजी वाले से आराम से कट ऑफ़ क्लियर कर दो, बाकी और कोई इशू नहीं होगा। तो तुमने क्या करना है, पहली चीज क्वेश्चन रीड करना है। अगर ये तुमने टॉपिक पढ़ा है तभी रीड करो, वरना मत करो। अगर क्वेश्चन रीड करके तुम्हें पता लगता है कि भाई 15 से 20 सेकंड में ये क्वेश्चन मुझसे हो जाएगा, ठीक है हो जाएगा, क्या दो मिनट के अंदर होगा? अगर होता है तो अप्रोच करो, नहीं तो मत करो फॉर द टाइम भी। अगर उसके बाद तुम्हें दो मिनट बाद सपोज करो तुमने स्टार्ट कर दिया, दो मिनट बाद तुम्हें लगता है कि नहीं अभी इसमें मुझे दो तीन मिनट और लगेंगे, उस टाइम के लिए छोड़ दो उसको, उस टाइम के लिए छोड़ दो उसको, ठीक है। अब देखो अगर तुम्हें फिर उसके बाद क्या करना है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ जाओ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ने से क्या होगा, तुम जब पीछे पीछे तक जाते रहोगे तो तुम कम से कम एक्चुअली में 120 क्वेश्चन देख पाओगे। अगर 120 क्वेश्चन नहीं देख पाते तो उसके बाद क्या होता है, बेसिकली ये काफी बार क्या होता है, बहुत सारे बच्चों के साथ पहले के 50 क्वेश्चन टफ वाले आ जाएंगे और बाद के जो क्वेश्चन होते हैं वो ईजी वाले होते हैं। तो पहले के 50 में इतना ज्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं कि बाद के 70 क्वेश्चन वो देख ही नहीं पाते, जिसकी वजह से उनके शायद कट ऑफ भी क्लियर नहीं होती है और इंडिविजुअल कट ऑफ भी कभी कभी रुक जाती है। जैसे एक पिछली बार में एक क्या हुआ था, एक बच्चे के 73 मार्क्स आ रहे थे Maths में, लेकिन उसके 380 या 370 के करीब आ रहे थे GAT में। तो अगर वो शायद एक और क्वेश्चन कर लेता सही तो उसका हो जाता क्लियर। तो इसीलिए तुमको ये वाली गलती नहीं करनी है इस बार, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ अब तुमको एग्जैक्टली पता लग गया होगा कैसे करके जो तुम लोगों को अप्रोच करना है पेपर को, और कैसे करके जो एग्जैक्टली में एकदम सही तरीका है एक पेपर को सॉल्व करने का और कैसे करके अटेम्प्ट करना है। अब तुमको सब कुछ समझ आ गया होगा। इसके अलावा अगर तुमको और भी ज्यादा टिप्स सीखनी है तो मैंने ऑलरेडी इस पर एक पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा, यहाँ पर आई बटन पे भी दिख रहा होगा, तुम लोग सारी की सारी वीडियोस के देख सकते हो, बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होने वाली है तुम्हारे लिए। और अगर चैनल पे पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो।